नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में Sprocket के नंबर्स ऑफ टीथ कैसे कैलकुलेट करते हैं वो देखेंगे। दोस्तों जब कभी भी इंडस्ट्री में न्यू मशीन आती है तो उसकी नेम प्लेट पे उसके आरपीएम लिखे होते हैं। तो मशीन को उस आरपीएम पे रोटेट करने के लिए ड्राइव Sprocket और ड्रिवन Sprocket के नंबर्स ऑफ टीथ डिसाइड किए जाते हैं ताकि वो मशीन अपने डिजायर आरपीएम पे रोटेट कर सके। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आरपीएम के अकॉर्डिंग Sprocket के नंबर्स ऑफ टीथ कैलकुलेट करना सीखेंगे। तो दोस्तों वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। 200 लाइक का टारगेट है इस वीडियो का। और हमारे दूसरे चैनल Mechanical Gyaan का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, एक बार जाके जरूर चेक करें। अगर आपको चैनल अच्छा लगे तो चैनल को जरूर सपोर्ट करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे दो Sprocket आप देख रहे हैं और इन दोनों Sprocket के नंबर्स ऑफ टीथ हमें नहीं पता। हमें पता क्या है, मशीन के आरपीएम, और वो है 320। ये जो ड्रिवन Sprocket है ये उसी मशीन की शाफ्ट पे लगेगी जिसे हमने 320 आरपीएम पे रोटेट करना है। दोनों Sprocket के नंबर्स ऑफ टीथ कैलकुलेट करने से पहले हमें गियर्ड मोटर के आरपीएम भी पता होने चाहिए जिस पे ये ड्राइवर Sprocket लगेगी, क्योंकि हमको पता होना चाहिए कि इनपुट पे हम कितने आरपीएम दे रहे हैं, तभी हम दोनों Sprocket के नंबर्स ऑफ टीथ कैलकुलेट कर पाएंगे। दोस्तों गियर्ड मोटर के आरपीएम आप उसकी नेम प्लेट पे जो रेशियो लिखी होती है उसे कैलकुलेट कर सकते हैं, और कभी-कभी गियर्ड मोटर की जगह पे कम आरपीएम की मोटर भी लगी होती है। और यहाँ पे हम आरपीएम मान के चले हैं 960। दोस्तों इसके बाद आपने क्या करना है, इन दोनों में से एक Sprocket के टीथ अज्यूम करके चलने हैं, यानी हम यहाँ पे अज्यूम करके चले यानी मान के चले हैं कि जो ड्राइवर Sprocket है उस पे हम 22 टीथ की Sprocket लगाएंगे। दोस्तों आप इसको कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं, इसके अकॉर्डिंग ही दूसरी Sprocket के नंबर्स ऑफ टीथ आएंगे। तो यहाँ पे हम इसके टीथ अज्यूम करके चले हैं 22। इसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है, जो गियर्ड मोटर के आरपीएम है यानी 960, उसको मल्टीप्लाई करना है ड्राइवर Sprocket के नंबर्स ऑफ टीथ के साथ, यानी 960 को हम मल्टीप्लाई करेंगे 22 के साथ, और इसके बाद इसको डिवाइड कर देना है मशीन के आरपीएम के साथ यानी 320 के साथ। 960 को मल्टीप्लाई करेंगे 22 के साथ और डिवाइड कर देंगे 320 के साथ। तो इसको कैलकुलेट करने के बाद जो वैल्यू हमारे पास आएगी वो ड्रिवन Sprocket के नंबर्स ऑफ टीथ होंगे। कैलकुलेट करने के बाद दोस्तों 66 वैल्यू आई है और ये जो 66 है ये ड्रिवन Sprocket के नंबर्स ऑफ टीथ हैं, यानी अगर ड्रिवन Sprocket पे 66 टीथ की और ड्राइवर Sprocket पे 22 टीथ की अगर हम Sprocket लगाते हैं तो हम मशीन को 320 आरपीएम पे रोटेट कर सकेंगे। तो दोस्तों ऐसे आप आरपीएम के अकॉर्डिंग दोनों Sprocket के नंबर्स ऑफ टीथ डिसाइड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर फिर भी कहीं डाउट है तो आप नीचे comment करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक जरूर कर दें, और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.